दोस्तों, ततैया कुछ कुछ मधुमक्खी की तरह दिखने वाला एक कीट होता है, जिसे बीहड़ भी कहा जाता है। इस धरती पर ततैयों की लगभग तीस हजार प्रजातियाँ पाई जाती हैं, जो सभी डंक मारने वाली होती हैं। आप इस वीडियो में जिस ततैया को देख रहे हैं, दरअसल यह पीली ततैया यानी Yellow Pepper Wasp है। यह अपना छत्ता बनाने के लिए सूखे पर हल्का नमी लिए हुए बांस के छिलके को अपने मजबूत जबड़ों से खुरच खुरच कर एकत्र कर रही है। इस खुरचे हुए कच्चे माल में वह अपना लार आदि मिलाकर अपना खटकोणीय कच्छों वाला घोंसला बनाती है और उसमें अपने अंडे बच्चे रखती है। ये कहीं भी अपनी सुविधानुसार घर की दीवारों के छेद, पेड़ की शाखाओं आदि में अपना घोंसला बनाती हैं। वैसे तो ये किसी को काटती नहीं है, लेकिन छेड़े जाने की दशा में ये तुरंत डंक मार देती हैं। इनका डंक इनके उदर के सबसे पिछले भाग से निकलता है और काफ़ी नुकीला होता है। इस डंक में एक प्रकार का जहर होता है, जिससे इसके काटे जाने वाले स्थान पर जलन और सूजन हो जाती है। हालांकि इसके डंक से कोई मरता नहीं है, पर तेज दर्द के कारण लोग काफ़ी परेशान होते हैं और इन्हें अपना दुश्मन कीट मानकर चलते हैं। पर इनकी मौजूदगी न सिर्फ हमारे लिए बल्कि हमारे इकोसिस्टम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ज़्यादातर ततैयों की प्रजातियां हमारी फसलों को हानि पहुंचाने वाले कीटों को डंक मारकर उन्हें खा जाती हैं। इस तरह से ये कीटों का जैविक नियंत्रण करती हैं।
और तो और एक हालिया अध्ययन से पता चला है कि इनके जहर में कैंसर की कोशिकाओं को नष्ट करने का ज़बरदस्त गुण विद्यमान होता है। अतः वैज्ञानिक अब कैंसर को ठीक करने के लिए इसके डंक में मौजूद जहर को एकत्र कर उस पर शोध आदि कर रहे हैं, जो इनके महत्व को दर्शाता है।